हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो आप लोगों का सब्जेक्ट है ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स, मानव मूल्य एवं नैतिकता, इसका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर 2019 का मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करके लेके आ रखा हूँ। और इससे पहले वाली वीडियोस में जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक के आंसर मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे आप लोग जो है जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक के आंसर देख सकते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को इस वीडियो को एंड तक देखना है। एंड में आपको जो है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एक प्लेलिस्ट शो होगी, तो उस पर क्लिक करके आप लोग जो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर हंड्रेड तक के आंसर देख सकते हैं। और आज की वीडियो में जो है हम जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से लेके क्वेश्चन नंबर फोर्टी तक के आंसर करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है हमारा जो आज का क्वेश्चन है ट्वेंटी वन कि आंतरिक संपन्नता का क्या अर्थ है। तो जो आंतरिक जो संपन्नता का जो अर्थ है वो है अकेले खड़े रहना। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो राइट आंसर है। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कि आत्मा शब्द का मूल अर्थ क्या है। तो जो आत्मा शब्द का जो मूल्य जो अर्थ जो मूल अर्थ है वो है प्राकृतिक, नेचुरल। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो है हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री कि किसकी तुलना शून्य की अवस्था से की गई है। तो जो शून्य की जो अवस्था से जो तुलना की गई है वो की गई है जन्म की। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं भी आप ही की तरह एक स्टूडेंट हूँ। अगर मैं आपको जो है किसी भी क्वेश्चन का गलत आंसर बताता हूँ तो अगर आपको उस क्वेश्चन का सही आंसर पता हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो राइट आंसर है वो बता सकते हैं। और अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी क्वेश्चन से रिलेटेड जो है इशू हो या कोई जो है कन्फ्यूजन हो कि आपका ये क्वेश्चन जो है इसका आंसर ये होना चाहिए था, तो पहले आप लोग जो है नीचे कमेंट बॉक्स में जाके चेक कर लीजिएगा और वहाँ पे जो है आप ही की तरह जो स्टूडेंट हैं उन्होंने जो राइट आंसर होगा वो कमेंट ज़रूर किया होगा, तो वहाँ से भी आपको जो राइट आंसर है वो मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर कि हमारी सभी आंतरिक निर्भरताओं से मुक्त होने के लिए हमें क्या करना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उसका समर्पण। तो यहाँ पे जो है डेडिकेशन जो है आपका जो है राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कि कठोपनिषद में रथ की तुलना किससे की गई है। तो जो कठोपनिषद में जो रथ की जो तुलना की गई है वो की गई है शरीर से। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पे राइट आंसर है।
और उसके बाद हमारा यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कि न्याय दर्शन का मूल ग्रंथ क्या है। तो जो न्याय दर्शन का जो मूल ग्रंथ है वो है न्याय सूत्र। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है वो राइट आंसर है इसका। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि जो आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है 2020, 21, 22 और 23, ये जो चार क्वेश्चन पेपर है ये मैंने सॉल्व करके हमारे चैनल पे वीडियोस डाल दी हैं। तो अगर आपने जो है ये वीडियोस नहीं देखी हुई हैं, जो क्वेश्चन पेपर अभी सॉल्व हुए हैं, तो आप लोगों को क्या करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में जो है WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, आप लोगों को WhatsApp Group ज्वाइन कर लेना है। मैं आप लोगों के साथ जो ये वीडियोस हैं जो 2020, 21, 22 और 23 के क्वेश्चन पेपर हैं सॉल्व, उनकी वीडियोस के लिंक मैं आप लोगों को व्हाट्सएप पे शेयर कर दूंगा, तो आप लोग वहां पे जाके देख सकते हैं। और या तो मैं आप लोगों को आगे वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को जो है दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस और तेईस के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनको कैसे देखने हैं, तो आप लोग जो है जो है आगे वीडियो में जो है फॉलो कर लीजिएगा स्टेप्स को। उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सेवन कि न्याय सूत्र किसने लिखा। तो जो न्याय सूत्र है इसको जो लिखा है वो लिखा है गौतम ने। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए जो है वो हमारा राइट आंसर है। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट कि किस दर्शन को अक्षपाद दर्शन भी कहा जाता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा न्याय दर्शन को। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी नाइन कि चार्वाक के अनुसार मानव शरीर और इंद्रियां कितने तत्वों से बनी है। तो जो चार्वाक के अनुसार जो मानव शरीर और जो इंद्रियां हैं वो जो बनी हुई है वो बनी हुई है चार तत्वों से। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी कि किस ऋषि के अनुसार मानव शरीर और इंद्रियां चार तत्वों से बनी है। तो जो चार तत्वों से जो मानव शरीर की इंद्रियां बनी हुई है वो बनी हुई है यहाँ पे चार्वाक के, ये चार्वाक ने कहा है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन कि स्वयं और मैं को कहा जाता है। तो स्वयं और मैं को जो कहा जाता है वो कहा जाता है चेतना। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे वो राइट आंसर है चेतना। और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि जो ये क्वेश्चन पेपर है 2019 का, इसके अगर आपको क्वेश्चन नंबर हंड्रेड तक के जो आंसर हैं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के अगर आप आंसर देखना चाहते हैं तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे एक प्लेलिस्ट शो होगी लास्ट में, आप उस पर क्लिक करके जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर हंड्रेड तक के आंसर देख सकते हैं।
और या तो आप लोगों को जो हमारा WhatsApp Group है उसको ज्वाइन कर लेना है। नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप लोगों के साथ जो हमारा WhatsApp Group है उसका लिंक शेयर किया हुआ है, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे थर्टी टू कि यहाँ पे हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे थर्टी टू कि मानव शरीर और इंद्रियाँ बनी है। तो जो मानव शरीर और जो इंद्रियाँ हैं वो जो बनी है यहाँ पे, इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अभी जो है कुछ इस प्रकार से आप लोग जो है हमारी वीडियोस देख रहे होंगे। तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो यहाँ पे सब्सक्राइब का ऑप्शन आपको दिख रहा है, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा चैनल जो सब्सक्राइब हो जाएगा। और यहाँ पे जो व्हाट्स यहाँ पे देखिए बेल आइकन होगा आपको, तो इस पर क्लिक करना है। फिर क्लिक करने के बाद आपको इसको ऑल पे प्रेस कर देना है। ऑल पे प्रेस करके ये होगा कि जो भी मैं आपके लिए जो आपका ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स का जो क्वेश्चन पेपर है प्रीवियस, उनको सॉल्व करके लेके आऊँगा, तो उस टाइम आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये ऑल पे हो जाएगा। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोगों को जो है हमारा WhatsApp Group ज्वाइन करना है। तो WhatsApp Group ज्वाइन करने के लिए आपको जो यहाँ पे कमेंट्स का ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे नीचे, तो आपको ये जो कमेंट का ऑप्शन है इस पर भी क्लिक कर सकते हैं आप लोग। या तो आप जो है पहले कमेंट पे क्लिक कीजिएगा। कमेंट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से देखिए आपको यहाँ पे आ, सबसे पहला जो कमेंट है कुछ इस प्रकार से Join WhatsApp Group, आप इस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से ज्वाइन नहीं करना चाहते तो आप यहाँ से जो है यहाँ पे भी ये मोर का ऑप्शन दिख रहा है आपको, तो मोर पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Join WhatsApp Group का लिंक शो हो रहा है, तो इस लिंक पे क्लिक करके भी आप जो है हमारा जो WhatsApp Group है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो आपकी प्लेलिस्ट है वो आपको कुछ इस प्रकार से नीचे भी शो हो जाएगी। जो भी आप जो है अभी क्वेश्चन पेपर जिस भी ईयर का देख रहे हैं तो उसके जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के आंसर जो है आपको नीचे प्लेलिस्ट शो हो जाएगी, तो उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। और या तो आप जो है जो अभी 2020, 21, 22, 23 के जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व किए हुए, तो आप लोगों को अगर वो देखने तो आप लोगों को जो है यहाँ पे Uttarakhand Open University जो है जो यूट्यूब चैनल का नाम है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो हमारा चैनल है वो कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे टॉप में यहाँ पे शो होगा होम, वीडियो, शॉर्ट्स, लाइव और प्लेलिस्ट। तो आपको थोड़ा यहाँ पे क्लिक करना है प्लेलिस्ट पे। तो जैसे ही आप यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद देखिए यहाँ पे जो भी यहाँ पे अभी तक मैंने जो आपका सब्जेक्ट है ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स, मानव मूल्य एवं नैतिकता, तो इसका देख सकते हैं 2020 का आपको यहाँ पे मिल जाएगी प्लेलिस्ट, 2021 का आपको यहाँ पे मिल जाएगा और 2022 का आपको जो है यहाँ पे मिल जाएगा और 2023 का जो है वो भी आपको यहाँ पे नीचे ये देखिए 2023 का आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आप जो है इस प्रकार से जो है जो आ, सारे क्वेश्चन पेपर जो अभी मैंने सॉल्व किए हुए हैं आपका जो सब्जेक्ट है ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स, तो आप यहाँ पे जो है इस प्रकार से देख सकते हैं। उसके बाद हमारा यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री कि न्याय दर्शन मानव स्वरूप की विवेचना हेतु कितने प्रमेय का सहारा लेता है। तो जो न्याय दर्शन है मानव शरीर की जो विवेचना हेतु जो प्रमेय की जो सहारा लेता है वो लेता है यहाँ पे सोलह, ठीक है, सोलह प्रमेय का सहारा लेता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे फिर से मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं भी आप ही की तरह एक स्टूडेंट हूँ। अगर मैं आपको किसी भी क्वेश्चन का गलत आंसर बताता हूँ, अगर आपको उस क्वेश्चन का सही आंसर पता हो तो आप लोग जो है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उस क्वेश्चन का सही आंसर पता बता सकते हैं, ताकि जो अदर स्टूडेंट हैं उनको भी राइट आंसर पता चल जाए। और अगर दोस्तों आपको किसी भी क्वेश्चंस का लगे कि जो इसका आंसर ये होना चाहिए, आपको जो है नीचे कमेंट बॉक्स में जाके चेक कर लेना है, क्योंकि आप ही की तरह जो स्टूडेंट है उन्होंने जो है जो राइट आंसर होगा वो कमेंट करके ज़रूर बताया होगा। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे थर्टी फोर कि वैश्विक सॉरी यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी फोर। यहाँ पे क्वेश्चन है कि वैशेषिक दर्शन में मानव प्रकृति की चर्चा कितने पदार्थों के संदर्भ की गई है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सात, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी फाइव कि फिलोसफी शब्द का अर्थ है। तो जो फिलोसफी जो शब्द है उसका जो अर्थ है ज्ञान का अनुराग, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अभी मैंने आपको आगे वीडियो में बताया कि आप कैसे जो है 2020, 21, 22 और 23 के जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है जो मैंने आप लोगों के लिए सॉल्व किए हुए मानव मूल्य और नैतिकता के, तो आप कैसे उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो आपको जो वीडियो में आगे बताया है आप उस स्टेप को फॉलो कर लीजिएगा, आप लोग उन क्वेश्चन पेपर को जो है देख सकते हैं, ठीक है। और आप लोग अगर उन क्वेश्चन पेपर को देखते हैं तो आ, उससे ये होगा कि आपके जो एग्ज़ाम होने वाला है अभी उसमें आप जो है अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, क्योंकि जो टोटल जो क्वेश्चन है दोस्तों वन थाउजेंड क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए सॉल्व किए हुए ह्यूमन वैल्यू एंड एथिक्स के, तो उसमें से जो है आपके 80 क्वेश्चन समथिंग रिपीट हो सकते हैं। तो अगर आप वो वीडियोस देखते हैं तो आप जो है अच्छे मार्क्स से जो है पास हो सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कि कणाद किस दर्शन के जनक हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, वो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो है हमारा जो है राइट आंसर है। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन कि औलिक औलिक्य दर्शन है। तो यहाँ पे जो औलिक की जो दर्शन है वो है यहाँ पे मीमांस, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट आंसर है इसका। उसके बाद हमारा यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे थर्टी एट कि आ, किस दार्शनिक के अनुसार आत्मा के तीन अंशों के द्वारा ही मानव शरीर को समझा जा सकता है। तो आ, इसका जो सही आंसर है वो है अरस्तु के द्वारा, ठीक है, अरस्तु ने ये कहा था। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर है। उसके बाद दोस्तों अगर आपने जो है अभी तक क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के आंसर नहीं देखे हुए इस क्वेश्चन पेपर के, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करके भी देख सकते हैं, या तो आपको यहाँ पे साइड में प्लेलिस्ट होगी उस पर क्लिक करके आप लोग जो है 2019 का ये जो क्वेश्चन पेपर है जो अभी हम सॉल्व कर रहे हैं उसके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के आंसर आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। या तो प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, या तो आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट होगी थोड़ी देर में, तो उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन कि प्लेटो के अनुसार आत्मा को कितने अंशों के द्वारा ही मानव शरीर को समझा जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है तीन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे फिर से मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं भी आप ही की तरह एक स्टूडेंट हूँ। अगर किसी भी क्वेश्चन का आपको गलत आंसर बताया जाता है मेरे थ्रू, तो आप लोगों को अगर उस क्वेश्चन का सही आंसर पता हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उस क्वेश्चन का सही आंसर बता सकते हैं, ताकि जो आ, आपको जो है उस क्वेश्चन का जो आ, सही आंसर है अगर आपको पता हो तो जो अदर स्टूडेंट हैं अगर उन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई डाउट हो उनको, तो वो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके जो है उन लोगों को जो राइट आंसर है वो पता चल पाए। उसके बाद यहाँ पे आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है फोर्टी, किसी समस्या से निकला जाता है, तो किसी समस्या से निकला जाता है जब उसका सामना करें, ठीक है, तो उसका ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से फोर्टी तक के आंसर बताए हुए हैं और आगे वाली वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन से सिक्सटी तक के आंसर आप लोगों को मिल जाएंगे। और अगर आपने अभी तक क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर हंड्रेड तक के आंसर नहीं देखे हुए, जो ये प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है आपका टू थाउजेंड नाइनटीन का, तो आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट होगी, आप उस पर क्लिक करके जो है देख सकते हैं सारे क्वेश्चन के आंसर, या तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है प्लेलिस्ट मिलेगी उस पर भी क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करके जाइएगा। अगर अभी तक आपने हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से सब्सक्राइब और बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लीजिएगा। और साथ ही में जो है जो हमारा WhatsApp Group है उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और जो कमेंट बॉक्स है उसमें मैंने आप लोगों के साथ जो हमारा WhatsApp Group है उसका लिंक शेयर किया हुआ है, तो आप लोग क्लिक करके जो है ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आपको जो है जो आपकी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व किए हुए हैं 2020, 21, 22 और 23, उनकी जो प्लेलिस्ट है मैं आपको WhatsApp Group पे शेयर कर दूंगा, तो WhatsApp Group ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और यहाँ पे दोस्तों अभी आपको प्लेलिस्ट शो हो रही होगी, तो ज़रूर इस पर क्लिक करके जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के जो आंसर है 2019 का जो ये क्वेश्चन पेपर है उसके आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, तो प्लेलिस्ट पे ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day दोस्तों।